So now we will see the example of alpha beta pruning और हमें स्टार्ट करना है सेम एज डीएफएस की तरह, यानी कि डेप्थ फर्स्ट सर्च से हमें स्टार्ट करना है। सपोज हमारा रूट नोड ये है और तो हमें स्टार्ट करना है फर्स्ट पाथ और इस तरह से हमें जाना है, यानी कि हमें डेप्थ तक चले जाना है, फिर बैकवर्ड करना है, बैकवर्ड करना है, देन अगर यहाँ पे नहीं मिलता है तो नेक्स्ट, इस तरह से सारे पाथ को हमें ट्रावर्स करना है। ओके, नाउ यहाँ से हम जैसे ही जाते हैं तो first A to B, B to E. तो आपको एक चीज़ का खास इसमें ध्यान रखना है कि अगर आप यहाँ पे मैक्स के बारे में देख रहे हो तो मैक्स में सिर्फ Alpha की ही वैल्यू चेंज होगी, Beta की वैल्यू चेंज नहीं होगी। तो इनिशियल वैल्यू यहाँ पे Alpha की है माइनस इन्फिनिटी और Beta की है इन्फिनिटी। नाउ यहाँ पे हमें मैक्स वैल्यू चेक करनी है, तो मैक्स वैल्यू में Alpha कंपेयर करेगा टू के साथ और थ्री के साथ, तो यहाँ पे Alpha की वैल्यू हो जाएगी थ्री और इस नोड की वैल्यू भी हो जाएगी थ्री। That means यानी कि अभी जो ई नोड है उसका कहना ये है कि उसके पास मैक्स टू मैक्स थ्री वैल्यू है। ओके, अब डेप्थ फर्स्ट सर्च है तो हम हमने ये चेक कर लिया, अब हम ऊपर जाएंगे। और alpha beta pruning में एक गलती कॉमनली की जाती है कि ये वैल्यूज़ को ऊपर लेके जाते हैं। वैल्यूज़ को हम कभी भी ऊपर लेके नहीं जाते, वैल्यूज़ को हम नीचे ले जा सकते, ऊपर नहीं ले जा सकते। तो ऊपर कैसे नहीं ले जा सकते, ये जो Alpha थ्री है वो आगे भी Alpha थ्री नहीं होगा, Alpha की वैल्यू यहाँ पे होगी माइनस इन्फिनिटी, लेकिन Beta की वैल्यू चेंज हो जाएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम मीन को देख रहे हैं, तो मीन को देख रहे हैं that means हम Beta की बात करेंगे। तो Beta की इनिशियल वैल्यू इन्फिनिटी है और इसके पास दो चॉइस है, दोनों में से मिनिमम वैल्यू सिलेक्ट करनी होती है। लेकिन अभी हमने ये पार्ट को इवेल्युएट किया है तो ऑब्वियसली यहाँ पे जो वैल्यू होगी वही Beta की वैल्यू होगी, सो थ्री उसकी वैल्यू होगी। ओके, तो यहाँ पे भी हम थ्री लिख देंगे, लेकिन यहाँ पे मिनिमम होगा। सो, ये जो साइन मैं कर रहा हूँ उसका क्या मतलब होता है आपको अभी पता चल जाएगा। एज हमने डेप्थ फर्स्ट सर्च अप्लाई कर रहे हैं तो डेप्थ फर्स्ट सर्च में हम यहाँ पे होके अब बैकवर्ड करके यहाँ पे जाएंगे। मैंने जैसे कहा कि हम वैल्यू को ऊपर नहीं ले जा सकते लेकिन नीचे ले जा सकते, तो यहाँ पे जो Alpha और Beta की वैल्यू है वो मैं नीचे लेके जाऊंगा। तो alpha equals to minus infinity, beta equals to three, alpha equals to, okay यहाँ पे हम नहीं जाएंगे। अब यहाँ पे आपको जस्ट थोड़ा ट्विस्ट आएगा। यहाँ पे कौन सी वैल्यू के लिए हम काम कर रहे हैं, मैक्स के लिए। That means हम Alpha की वैल्यू चेंज करेंगे, Beta की वैल्यू एज it is रहेगी। तो Alpha फर्स्ट वैल्यू चेक करता है फाइव, तो जैसे ही यहाँ पे फर्स्ट वैल्यू फाइव चेक होगी that means minus infinity से फाइव बढ़ा है तो Alpha की वैल्यू फाइव चेंज हो जाएगी। Now the thing is यहाँ पे मिरेकल होता है। क्या होगा यहाँ पे, Alpha और Beta की वैल्यू कंपेयर करेंगे हम, तो कंपेयर करते हैं तो हमें क्या मिलता है, Alpha is greater और इक्वल टू Beta, यानी कि five is greater than three. That means यहाँ पे ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, तो इसके बाद हमें चेक नहीं करना है, that means इसको हम प्रून कर देंगे।
सो, ये इस तरह से pruning होती है। अब pruning का एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है, यानी कि यहाँ पे मैक्स की बात हो रही है, दैट मीन्स ये हमने सेट कर लिया। अब हम वैल्यूज को ऊपर लेके जाते हैं, ओके, दैट्स यहाँ पे मुझे फाइव वैल्यू मिल गई और उसके ऊपर मीन वाला नोड है, मीन वाले पे थ्री मिल चुका है, यानी कि उसको कम से कम वैल्यू मिल चुकी है, तो ऑब्वियसली वो फाइव को देखेगा नहीं। और फाइव क्या करेगा, यहाँ से रिस्ट्रिक्ट कर रहा है, यानी कि फाइव से बड़ी वैल्यू आएगी नहीं, फाइव से छोटी वैल्यू भी नहीं आएगी। तो क्या होगा कि इसको थ्री मिनिमम वैल्यू मिल चुकी है और फाइव इसके लिए एलिजिबल नहीं है, तो सिंपली ये रिस्ट्रिक्ट कर देगा और इसको चेक ही नहीं करेगा। अब यहाँ पे सबसे बड़ा बेनिफिट क्या होगा कि यहाँ पे सपोज बहुत सारे नोड्स जा रहे हैं और बहुत लंबा ट्री है, तो ये प्रून हो जाएगा और हमें चेक नहीं करना पड़ेगा। तो ये सबसे बड़ा एडवांटेज है। अब हम Example को आगे बढ़ाते हैं, हमने ये पार्ट को सॉल्व कर दिया है। अब हम ऊपर जाते हैं तो यहाँ पे Alpha की वैल्यू मैक्स के लिए बात कर रहे हैं, तो max alpha minus infinity beta infinity. Okay, तो ये इसके पास तीन ऑप्शंस है, लेकिन हमारे पास एक ही ऑप्शन अभी है, तो Alpha की वैल्यू डायरेक्टली थ्री हो जाएगी। ओके, और ये वैल्यू को अब हम नीचे अगेन डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, तो alpha equals to three, beta equals to infinity, alpha equals to three, beta equals to infinity. इस तरह से हम सारे नोड्स पे अप्लाई कर देंगे। So let us solve this part. अब ये पार्ट को सॉल्व करना है तो यहाँ पे मैक्स की बात हो रही है, that means हम यहाँ पे Alpha की वैल्यू चेंज करेंगे। तो Alpha की वैल्यू कौन सी है, जीरो है। ओके, यहाँ पे जीरो वैल्यू है तो जीरो वैल्यू उसको मिलेगी। लेकिन एज you can see कि यहाँ पे क्या हो रहा है कि इसके पास बेटर वैल्यू पहले से ही है, तो Alpha की वैल्यू चेंज नहीं होगी। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि अगर Alpha को उससे बेटर वैल्यू मिल जाती है तो ठीक है, अगर नहीं मिलती है तो ज़ीरो सिर्फ यहाँ तक ही आएगा और उसकी जो मैक्स वैल्यू है वो इसी तक ही है, यानी कि आपको इस तरह से लिखना है, दैट्स इट। अब हम जाएंगे बैकवर्ड जाएंगे और अगेन यहाँ पे आएंगे, तो यहाँ पे क्या होगा, जैसे ही हम ऊपर लेके जाते हैं, एज you can see हम यहाँ से ऊपर गए थे तो ऑब्वियसली जी से सी पे जाएंगे, तो क्या होगा कि यहाँ पे Beta देखेगा, Beta के पास कौन सी वैल्यू आएगी, ज़ीरो आएगी, तो Beta अपनी वैल्यू को ज़ीरो कर देगा। एज आप देख रहे हो कि यहाँ पे ज़ीरो आ गया, जैसे ही सी पे ज़ीरो आया तो क्या कंपैरिजन होगा, Alpha और Beta का कंपैरिजन हुआ। Alpha और Beta का कंपैरिजन करते हैं तो alpha is greater, that means ये पार्ट प्रून हो जाएगा। ये पार्ट किस तरह से प्रून होगा, क्योंकि ए के पास value max to max three है और उसके नीचे min node पे ज़ीरो है, दैट मीन्स ए का कहना ये है कि मेरे पास मिनिमम वैल्यू थ्री है, मैक्सिमम वैल्यू थ्री है और तेरे पास ज़ीरो है, यानी कि सी के पास ज़ीरो है।
ज़ीरो थ्री से छोटा है, थ्री से बड़ा होता तो हम रखते हैं, अगर थ्री से छोटा है that means इसको ज़ीरो का भी काम नहीं है, अगर ज़ीरो का काम नहीं तो उसके नीचे भी ज़ीरो तो यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट कर रहा है, तो ऑब्वियसली ये पार्ट को हम प्रून कर देंगे। अगर आपको ये लॉजिक समझ में नहीं आता है, आप प्रैक्टिस करोगे तो समझ में आ जाएगा, लेकिन सिंपली आप इतना चेक कर सकते हो कि Alpha अगर Beta से बड़ा है तो आपको प्रून कर देना है। ओके, अब हम आगे बढ़ते हैं, हम यहाँ पे चेक नहीं करेंगे। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं तो alpha equals to three, beta equals to infinity. As मैं डिस्ट्रीब्यूट करूंगा तो यहाँ पे मुझे वैल्यूज मिलेगी। नाउ डीएफएस में हम ये पाथ को पहले चेक करेंगे तो यहाँ पे क्या हो रहा है, alpha is three, beta is infinity. तो यहाँ पे हम मैक्स को देख रहे हैं तो Alpha की वैल्यू चेंज करेंगे, बट यहाँ पे टू और वन Alpha से बेटर नहीं है तो Alpha की वैल्यू यहाँ पे चेंज नहीं होगी, यहाँ पे नोड की वैल्यू चेंज हो जाएगी। नाउ जैसे ही हम ये वैल्यू को ये ये पाथ से आई पे से डी पे जाते हैं तो Beta चेक करेगा, Beta के पास इन्फिनिटी से बेटर वैल्यू टू मिल रही है, मिनिमम वैल्यू, तो Beta की वैल्यू टू हो जाएगी। अगेन यहाँ पे चेक होगा Alpha और Beta दोनों में से बड़ा कौन है, तो Alpha बड़ा है, ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है तो हम इसको अगेन प्रून कर देंगे। अगर आप लॉजिकली देखते हो तो या ये पार्ट को चेक करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू सिक्स सिलेक्ट होगी, लेकिन मिनिमम वैल्यू तो सिक्स और टू में से टू ही ऊपर जाएगी। तो ऑब्वियसली अगर हम मिन मैक्स करते होते तो ये पार्ट को चेक करते और हमारा टाइम वेस्ट होता, तो हम यहाँ पे Alpha Beta में इसको प्रून कर रहे हैं। तो इस तरह से हम हमारा काफ़ी टाइम बचा सकते हैं। और now final result पे हमें क्या मिलेगा, फाइनल रिजल्ट पे यहाँ से चेक होगा तीनों में से मैक्स कौन सा है, तो तीनों में से मैक्सिमम वैल्यू आप देख सकते हो थ्री मिल रही है, वो हमें पहले भी मिल चुकी थी। अगर आप यही Example को मीन मैक्स से सॉल्व करते हो then you will get three, लेकिन आपका टाइम बहुत ज़्यादा जाएगा, आपको हर बार हर एक वैल्यू को चेक करना होगा। तो हमने यहाँ पे क्या किया, Alpha के कितने कट ऑफ्स किए, Alpha के हमने किए टोटल वन कट ऑफ, यानी कि हमने Alpha के वन कट ऑफ किए और Beta के टोटल टू कट ऑफ। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ number of alpha cut off, तो one, number of beta cut off तो वो है टू। तो इस तरह से अगर एग्जाम में पूछा जाए तो आपको इस तरह से लिखना है, या फिर ये आपका रफ वर्क की तरह रहेगा, आपको इस तरह से नोटेशंस देने हैं ग्रेटर लेस देन के। ओके, I hope आपको समझ में आ गया है। अगर आपको नहीं समझ में आए तो डाउट्स पोस्ट कीजिए, अगर ऐसा होगा तो मैं एक और video Example की बनाऊंगा। Thank you so much for watching my video and don't forget to subscribe to my channel. Thank you.